Hello my dear friends, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे Respiratory System का लेक्चर नंबर थ्री। इससे पहले दो लेक्चर आ चुके हैं, तो इसको देखने से पहले आप उन दो लेक्चर्स को ज़रूर देखें ताकि आपके कंसेप्ट अच्छी तरह से क्लियर हो सकें। हम पढ़ रहे हैं Class_10 की Biology और Biology में चल रहा है chapter number two Human System, और Human System में हम आ चुके हैं आज अपर Respiratory System पर। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं Respiratory System का। तो जैसा कि मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि जो ह्यूमन Respiratory System है उसको हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक तो अपर Respiratory System और दूसरा है लोअर Respiratory System. अपर में आता है नोज, माउथ, फेरिंग्स, लैरिंग्स, और लोअर में आता है trachea, bronchi, bronchioles, lungs, alveoli. ठीक है, तो आज हम देखेंगे सिर्फ और सिर्फ अपर Respiratory System के बारे में। मतलब कहने का यह है कि we are going to discuss about nose, mouth, pharynx, larynx, इन सब का रोल किसमें, Respiratory System में। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं अपर Respiratory System. एक नंबर का क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि write the name of organs involve in upper respiratory system, या फिर Respiratory System जो अपर Respiratory System है उनमें कौन-कौन से ऑर्गन्स आते हैं, तो आपको बताना है नोज, माउथ, फेरिंग्स और लैरिंग्स, ये आते हैं हमारे अपर Respiratory System में। ठीक है, तो यही चीज़ आपको पूछी जा सकती है, सो आपको बतानी है। तो एक एक करके हम इनको डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये अपनी नोज हो गई, और फिर माउथ, माउथ के बाद फिर आपका फेरिंग्स, फिर उसके बाद लैरिंग्स। तो ये वाला जो हिस्सा है ये आएगा किसमें, अपर Respiratory System में। तो सबसे पहले हम देखेंगे नोज। तो नोज तो आप सब लोग जानते होंगे ये क्या है अपनी नोज, और इसमें दो छिद्र होते हैं, होल्स होते हैं, जिससे हम क्या लेते हैं, सांस लेते हैं, और इनको हम बोलते हैं नॉस्ट्रिल्स। क्या बोलेंगे, नॉस्ट्रिल्स। और नाक में आपने देखा होगा बाल भी रहते हैं, छोटे-छोटे बाल रहते हैं। तो जो बाल रहते हैं वो एक प्रकार से फ़िल्टर की तरह काम करते हैं। तो फ़िल्टर के बारे में तो आप जानते होंगे, जो किसी चीज़ को क्या कर दे, फ़िल्टर कर दे। ठीक है, अब आपको पता ही है नाक का फंक्शन क्या है। हम जो सांस लेते हैं वो किसके थ्रू लेते हैं, नाक के थ्रू ही लेते हैं, नोज़ के थ्रू ही लेते हैं। तो नोज़ के थ्रू जब हम सांस लेते हैं तो नाक में क्या होता है, आपने देखा होगा कुछ छोटे-छोटे बाल पाए जाते हैं, हेयर्स पाए जाते हैं। साथ के साथ में नाक हमारी चिपचिपी चिपचिपी सी रहती है, तो कुछ, कुछ लिक्विड सा निकलता रहता है जिसको म्यूकस बोलते हैं। तो जो एयर में डस्ट पार्टिकल्स होते हैं या फिर कुछ भी जो अनवांटेड पार्टिकल्स होते हैं वो यहाँ पर क्या हो जाते हैं, रुक जाते हैं नाक में, और धीरे-धीरे नाक में एक्युमुलेट होने लग जाते हैं। बाद में हम उनको टाइम टू टाइम निकालते भी रहते हैं, ये तो आपने आप प्रैक्टिकली फील किया होगा। ठीक है, तो नोज की अगर बात करें तो this is the first part of respiratory system. अपना जो Respiratory System का पहला पार्ट है नोज। ठीक है, nose has two nostrils outside the nasal cavity. तो नाक के अंदर जो कैविटी है उसको हम बोलते हैं नेजल कैविटी। तो नेजल कैविटी के बाहर, कैविटी मतलब थोड़ी सी अंदर, अ, गुफा सी हो गई, जगह सी हो गई। ठीक है, तो इसमें अंदर गुफा सी है नाक में, आप देखना उंगली देखें तो नेजल कैविटी बोलते हैं उसको। और इसके बाहर दो नॉस्ट्रल्स होते हैं। नॉस्ट्रल्स मतलब यहाँ पे दो छिद्र दिखाई देंगे नाक में, ठीक है। तो नॉस्ट्रल्स होते हैं जैसे हम क्या लेते हैं, सांस लेते हैं। और nasal chamber, nasal chamber is divided into two parts by bone and thin membrane. आपने नाक में देखा होगा बीच में एक दीवार सी रहती है और उसमें हल्की सी एक बोन रहती है, हड्डी रहती है, और उसके ऊपर क्या रहती है, एक थिन मेम्ब्रेन रहती है, पतली सी परत चढ़ी रहती है। तो जो नाक का पूरा की पूरा जो चैम्बर है उसको दो भागों में डिवाइड किया जाता है, किसके द्वारा, बोन और थिन मेम्ब्रेन के द्वारा उसको दो भागों में डिवाइड किया जाता है। Nasal chamber opens in nasopharynx, ठीक है। जो ये चैम्बर है, नेजल जो चैम्बर है, ये कहाँ पर जाके खुलता है, नेजोफेरिंग्स, ठीक है, नेजोफेरिंग्स में जाके खुलता है। तो आपको पता है फेरिंग्स के तीन पार्ट होते हैं, नेजोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स, लैरिंगोफेरिंग्स। जैसे अपनी अभी मैं बताऊंगा ओरल जो कैविटी है, माउथ जिसको बकल कैविटी भी कहते हैं, वो जाके खुलती है ओरोफेरिंग्स में। नजल चैम्बर या नजल कैविटी कहाँ पर जाकर खुलती है, नेजोफेरिंग्स में। तो कुल मिला के नाक से अगर हवा जाए या मुंह से भी जाए तो वो सीधे कहाँ पर जाएगी, फेरिंग्स में जाएगी, ठीक है, ओके। तो ये तो रही बात। और इसके अलावा ये थिन लाइनिंग, लाइनिंग का मतलब एक प्रकार से आप ऐसे समझ लो कवर सा रहता है, कुछ कुछ कवर, ठीक है। A thin lining along with hairs and mucus in nasal chamber work like the filter. आपको पता है नाक में एक लाइनिंग होती है, एक दीवार सी होती है, ऐसे समझ लो, आ, एक कवर सा रहता है। तो वो किस चीज़ का कवर रहता है, एक तो उसमें बाल रहते हैं, तो नाक में आप देखो दोनों नाकों में बाल मिलेंगे छोटे छोटे से, और क्या मिलेगा, म्यूकस मिलेगा। म्यूकस मतलब थोड़ा सा लिक्विड वाला पार्ट मिलता है, तो आप नाक में देखो गीली गीली सी रहती है। एक तो जुकाम लगती है वो वाली नाक होती है, तो मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो I am जो मतलब थोड़ा थोड़ा गीलापन सा जो रहता है उसको हम म्यूकस बोलते हैं। तो इससे फ़ायदा क्या होता है, ये एयर को फिल्टर करता है। फिल्टर मतलब एयर में जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उन डस्ट पार्टिकल्स को क्या कर लेता है, ये ब्लॉक कर देता है फिल्टर करके। अब, अब जो हवा जाएगी अपने लंग्स के अंदर वो कैसी जाती है, फिल्टर होके जाती है। तो यहाँ पे जो पार्टिकल्स होते हैं डस्ट पार्टिकल्स वो रिमूव कर दिए जाते हैं किसके द्वारा, इस म्यूकस और हेयर्स के द्वारा। This air filter mechanism filter out the dust particles and the other unwanted particles from the air. तो एयर में जो भी अनवांटेड पार्टिकल्स होते हैं वो फिल्टर आउट कर दिए जाते हैं किसके द्वारा, म्यूकस एंड हेयर्स के द्वारा, जो कहाँ पर पाए जाते हैं, नेजल चैम्बर में पाए जाते हैं। Only after purification the inhaled air enters in the lungs. जब ये एयर प्योरीफाई हो जाती है तभी कहाँ पर जाती है, लंग्स में जाती है। दूसरा है ऑर्गन हमारा माउथ, तो ये हो गया माउथ। तो कई बार आपने देखा होगा जुकाम लग जाता है हमें, कोल्ड जब होता है तो अपनी नाक जो है वो चौक हो जाती है, चौक हो जाती है तो नाक से सांस लेने में हमें तकलीफ़ होती है, तो हम <laughs> मुंह से सांस लेते हैं। उस समय आपने देखा होगा, फील भी किया होगा, तो ऐसा होता है, सबके साथ होता है, ठीक है। तो उस केस में जो माउथ है वो किसकी तरह काम करता है, एक सेकेंडरी ऑर्गन की तरह काम करेगा। अब नाक की जगह हम आ, सांस कहाँ से लेंगे, माउथ से लेते हैं, ठीक है। तो mouth plays secondary role in breathing. Secondary role का, सेकेंडरी रोल प्ले करता है कौन? माउथ। जनरली तो आपको पता है हम नाक से ही सांस लेते हैं, पर इनकेस नाक में अगर कुछ प्रॉब्लम है, जुकाम वुकाम हो गया, चौक हो गई, तब हम माउथ से सांस लेते हैं। तो in case of any obstruction in nose, अगर नाक में क्या आ जाए ऑब्स्ट्रक्शन, ऑब्स्ट्रक्शन का मतलब बाधा आ जाए। अब बाधा तो सिंपल सी बात है जुकाम के केस में आती है। We can easily breathe through mouth, mouth से लेते हैं। कई बार आप नाक को बंद कर लो, अभी बंद करके देखो तो आप मुंह से भी सांस ले सकते हो। तो अपने पास भगवान ने अच्छा मतलब चीज़ बना रखा है कि अगर <laughs> नाक बंद हो जाए तो मुंह से भी सांस ली जा सकती है। तो however the air which enters through mouth is not pure as that entering through the nose. मगर यहाँ पे प्रॉब्लम है एक, अब देखो माउथ में तो बाल वाल ये सारी चीज़ें नहीं रहती, नाक में तो ये सारी चीज़ें रहती हैं, नोज में तो नोज क्या करती है, इसको फिल्टर करती है, मगर माउथ में फिल्टर करने का कोई जुगाड़ नहीं है, नहीं है तो ये जो एयर जाती है ये कैसी होती है, थोड़ी डेंजरस हो सकती है हमारे लिए, ठीक है। अच्छा, ये डायग्राम है, ये आपको मैंने कई बार दिखाया होगा। ये कुछ देखो, माउथ, माउथ से हम जो खाना खाते हैं वो कहाँ रहता है, बकल कैविटी या ओरल कैविटी। ओरल कैविटी जाकर ओपन होगी कहाँ पर, ओरोफेरिंग्स में। कहाँ पर, ओरोफेरिंग्स। ये है nasal, nasal cavity. Nasal cavity जाकर कहाँ पर ऊपर होगी, नेजोफेरिंग्स में, ठीक है। तो दो फेरिंग्स हो गई, नेजोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स, और नीचे है लैरिंगोफेरिंग्स, या इसको हाइपोफेरिंग्स के नाम से भी जानते हैं। तो अगर कोई पूछ ले कि फेरिंग्स कितने टाइप की है, तीन, nasopharynx, oropharynx, laryngopharynx. Nasal cavity कहाँ पर जाकर खुलती है, नेजोफेरिंग्स। ओरल कैविटी कहाँ पर जाकर खुलती है, ओरोफेरिंग्स। और ये दोनों यहाँ पर जाके मर्ज हो जाती हैं, ठीक है, ऐसे समझ लो। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है और हर चीज़ का आपको पता होना चाहिए। नेजल कैविटी मतलब नाक के अंदर जो कैविटी है, माउथ के अंदर जो कैविटी है उसको ओरल कैविटी, और लेरिंग्स के ऊपर है लेरिंगोफेरिंग्स, और ईसोफेगस आपको पता है अपनी बैक साइड में रहती है, और फ्रंट में क्या रहता है आपका, ट्रैकिया रहता है। अच्छा, अब बात करते हैं हम फेरिंग्स की। तो फेरिंग्स हमने देखा, फेरिंग्स क्या एक फनल शेप्ड कैविटी है, ऐसे करके कुछ फनल शेप्ड कैविटी है, और इसी को हम क्या बोलते हैं, फेरिंग्स बोलते हैं, ठीक है। Through pharynx food goes to oesophagus and और food pipe and air goes to wind pipe और ट्रेकिया। अब देखो मैंने अभी बताया, यहाँ पे आप देखो ओरो माउथ से तो हम क्या खाते हैं, खाना खाते हैं, यहाँ से एयर जाएगी और ये जाके कॉमन एक जगह पर मिलेंगी फेरिंग्स में। तो फेरिंग्स में क्या होता है, डिवाइड हो जाएंगी चीज़ें, ठीक है। कैसे डिवाइड हो जाएंगी, यहाँ तो अपना, यहाँ पे दिखाता हूँ मैं, ये देखो यहाँ पे मान लो दोनों चीज़ आ गई, तो इधर तो चले जाएगा आपका फूड और इधर जाएगी आपकी एयर। तो अपनी जो ट्रैकिया, ट्रैकिया में तो एयर चली जाती है और ईसोफेगस में क्या चला जाता है, फूड चला जाता है। तो ये मतलब एक कॉमन पाथ है। कैसा पाथ है, कॉमन। यहाँ पे दोनों चीज़ जाती हैं फेरिंग्स में, फूड भी जाता है एज वेल एज एयर भी जाती है। तो फूड तो चला जाता है ईसोफेगस या फूड पाइप में, और एयर चली जाती है विंड पाइप या ट्रैकिया में। तो ये चीज़ हमने आपको डाइजेस्टिव सिस्टम में भी बताई थी। तो फेरिंग्स के तीन पार्ट्स होते हैं, ने, नेजल कैविटी जहाँ पर जाकर ओपन होती है, उसको हम बोलते हैं नेजोफेरिंग्स। ओरल कैविटी जहाँ पर जाकर ओपन होती है उसको ओरोफेरिंग्स। लेरिंग्स के ऊपर वाला जो हिस्सा है उसको हाइपोफेरिंग्स या लेरिंगोफेरिंग्स के नाम से भी जाना जाता है। तो एक नंबर में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, write the name of different parts of pharynx. तो आपको बताना है नेजोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स और लेरिंगोफेरिंग्स, रटना नहीं है। नेजल, नेजल कैविटी कहाँ पर जाकर खुलेगी, नेजोफेरिंग्स। ओरल कैविटी कहाँ पर जाकर मिलेगी, ओरोफेरिंग्स। और लेरिंग्स के ऊपर क्या है, लेरिंगोफेरिंग्स या हाइपोफेरिंग्स। ठीक है, तो यहाँ पर और डायग्राम दिखा रखें, नेजोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स और हाइपो या लेरिंगोफेरिंग्स। ठीक है, और ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। क्या याद रखना है, देखो कि आगे तो अपने ट्रैकिया रहता है, गले में आप देखोगे तो आगे जो छल्ले छल्ले से दिखाई देंगे ट्रैकिया रहता है, उसके पीछे ईसोफेगस, मतलब फूड पाइप हमारी ट्रैकिया के पीछे होती है, behind the trachea food pipe जो है। ठीक है, और ट्रैकिया के ऊपर एक वॉइस बॉक्स होता है जिसको हम बोलते हैं लेरिंग्स। तो अब इसके बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, अच्छा, nasopharynx is the first portion of pharynx. Simple सी बात है, आप देखो यहाँ पे फेरिंग्स के तीन हिस्से होते हैं, तो तीनों में सबसे पहले नेजोफेरिंग्स, फिर ओरोफेरिंग्स और फिर हाइपोफेरिंग्स या लेरिंगोफेरिंग्स। तो ये फर्स्ट पोर्शन है nasopharynx. Air goes to nasopharynx, air after passing nasal cavity and then it is reach to oropharynx. Simple सी बात है, नेजल कैविटी, ये आपकी नेजल कैविटी हो गई। नेजल कैविटी से एयर कहाँ पर जाएगी, नेजोफेरिंग्स में जाएगी, और फिर कहाँ पर जाएगी, ओरोफेरिंग्स में जाएगी, और फिर इसके बाद कहाँ पर चली आएगी, ट्रैकिया में चली आएगी। एयर की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, when we take air from the mouth it directly, directly go to oropharynx. ठीक है, आप देखो अगर हम माउथ से अगर एयर लेते हैं तो माउथ से क्या होगा, पहले तो ये अपनी बक्कल कैविटी में जाएगी या ओरल कैविटी में जाएगी, और ओरल कैविटी से सीधे कहाँ जाएगी, ओरोफेरिंग्स में। जब मुंह से सांस लेते हैं तो नेजोफेरिंग्स में नहीं जाती, कुल मिला के याद रखना है। नेजोफेरिंग्स में कब जाती है, जब हम नोज से सांस लेते हैं। अगर मुंह से डायरेक्टली एयर ले रहे हैं तो ये डायरेक्टली कहाँ पर जाएगी, go to directly goes directly to oropharynx. ठीक है, अच्छा, air after oropharynx reaches to laryngopharynx and with the help of epiglottis it reaches to larynx. ठीक है, एपिग्लोटिस के बारे में मैंने बताया था, एक फ्लैप टाइप स्ट्रक्चर होता है जो फूड को प्रिवेंट करता है, लेरिंग, फूड को प्रिवेंट करता है ट्रैकिया में जाने से। ठीक है, मतलब ये क्या है, फूड को प्रिवेंट करेगा, खाना जो है उसको अपनी जो विंड पाइप है वहाँ पर जाने से रोकता है। तो और पे एयर कहाँ पे जाएगी, नोज से ओरोफेरिंग्स में जाएगी, फिर लेरिंगोफेरिंग्स में जाएगी, और फिर एपिग्लोटिस के थ्रू कहाँ पर चली जाएगी, लेरिंग्स में, और लेरिंग्स से फिर ट्रैकिया के थ्रू कहाँ तक जाती है, लंग्स तक जाएगी। ठीक है, एपिग्लोटिस का यहाँ पे काम भी दे रखा है, ये पढ़ सकते हो आप। Epiglottis prevent food from entering into wind pipe and prevents air from entering into food pipe. तो एपिग्लोटिस का जो काम है, ये फूड को ना तो विंड पाइप में जाने देती और ना एयर को फूड पाइप में जाने देती। तो ये सबसे बड़ा काम है किसका, एपिग्लोटिस। ओके, अगला है अपना लेरिंग्स। अब हम देखेंगे लेरिंग्स के बारे में। ठीक है, तो लेरिंग्स ध्यान देना, पहली बात तो ये फेरिंग्स से कनेक्टेड होता है और ट्रैकिया से कनेक्टेड होता है। मतलब यहाँ पे नीचे ट्रैकिया हो जाएगा और उसके ऊपर क्या हो जाएगा, फेरिंग्स। तो फेरिंग्स और ट्रैकिया के बीच में है आपका लेरिंग्स। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। It is made up of nine cartilaginous structures, मतलब इसमें जो कार्टिलेज ऐसे करके कुछ रिंग्स ही होती हैं और वो कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। हल्के से आप देखोगे फ्लेक्सिबल दिखता है। यहाँ पे मांस की सी थोड़ी थोड़ी सी मतलब कुछ स्ट्रक्चर सा पाया जाता है, छल्ले से पाए जाते हैं। आप देखोगे गले में थोड़ा हाथ डाल के तो आपको दिख जाएंगे। तो कुछ का, उनको कार्टिलेज बोलते हैं। तो ये नाइन कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर होते हैं, ये मिलके क्या बनाते हैं, लेरिंग्स बनाते हैं, ठीक है। और larynx is also called as voice box. Larynx को ही हम वॉइस बॉक्स के नाम से जानते हैं। मतलब जो अपनी वॉइस जो जनरेट हो रही है, जो मैं बोल पा रहा हूँ, आप जो बोल पाते हो, वो वॉइस कहाँ पर जनरेट होती है, लेरिंग्स के अंदर ही जनरेट होती है। यहाँ पर दो वोकल कॉर्ड्स पाए जाते हैं। वोकल कॉर्ड्स देखो, ये है आपका ईसोफेगस, नीचे है ट्रैकिया, और ट्रैकिया के ऊपर जो स्ट्रक्चर बना हुआ है ये है आपका ले, लेरिंग्स, ठीक है। तो लेरिंग्स में तो यहाँ पर एक और दो ये वोकल कॉर्ड्स हैं, ये भी वोकल कॉर्ड है, ये यहाँ पर वोकल कॉर्ड कैसे हैं, क्लोज हैं, और यहाँ पर क्या है, ओपन है। और जब एयर यहाँ से पास होती है तो एयर जब यहाँ से पास होती है तो ये क्या होते हैं, वोकल कॉर्ड वाइब्रेट होते हैं। और जब ये वाइब्रेट होते हैं तो इन्हीं में से क्या क्रिएट होती है, साउंड क्रिएट होती है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। यहाँ पर दो वोकल कॉर्ड्स पाए जाते हैं लेरिंग्स में, और इन्हीं वोकल कॉर्ड्स की सहायता से साउंड प्रोड्यूस होती है। तो when air passes through larynx it vibrate, it creates vibrations in vocal cords and sound is produced, ठीक है। मैं दोबारा बता रहा हूँ, लेरिंग्स दो चीज़ों के बीच में, ऊपर फेरिंग्स नीचे ट्रैकिया, नाइन कार्टिलेजिनियस स्ट्रक्चर से बना हुआ होता है। इसको वॉइस बॉक्स के भी नाम से जाना जाता है। इसमें दो वोकल कॉर्ड्स होते हैं और जब एयर पास होती है लेरिंग्स के थ्रू तो उसमें वोकल कॉर्ड्स में वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होते हैं और वाइब्रेशंस की वजह से ही साउंड क्या होती है, प्रोड्यूस होती है, ओके। और ये और एनाटॉमी देख सकते हो, ये आपका लेरिंग्स, नीचे ट्रैकिया, ट्रैकिया फिर डिवाइड होता है और ये कहाँ पर जाता है, लंग्स में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर हमारा ये लेक्चर फिनिश होता है। तो आप हमारा Telegram channel Lucky Education ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पर आपको notes as as well as जो आपके जितने भी आने वाले यूट्यूब के वीडियो जो उनकी नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी और नोट्स कैसे डाउनलोड करने हैं, यहाँ पर मैंने छोटा सा वीडियो बना रखा है, तो आप टेलीग्राम से नोट्स को डाउनलोड भी कर सकते हो। So thank you, thank you so much, keep learning, keep enjoying and God bless you all.